हाय फ्रेंड्स, मैं ऋषि मिश्रा आपके YouTube channel study with tiger. दोस्तों, आज मैं Hindi की क्लास 6 पढ़ाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो आज मैं क्या पढ़ाऊँगा, Hindi क्लास 6 में क्रिया के 70 प्लस महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो आपको ये प्रश्न जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ ये सारे परीक्षाओं में आ चुके हैं, ठीक है। तो इसको अंत तक देखते रहिए, हो सकता है कि आने वाली परीक्षा में आपको इन्हीं में से कुछ प्रश्न मिल जाएं, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है? तो इसमें कौन सा रूप है क्रिया का? ऑप्शन बी, प्रेरणार्थक क्रिया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो लिखवा रहा है, ठीक है। राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है तो प्रेरणा, तो प्रेरणार्थक क्रिया हो गई, ठीक है। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? तो दो भेद हैं, सकर्मक और अकर्मक, ठीक है। निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें सकर्मक क्रिया प्रयुक्त है? तो किसमें प्रयुक्त है सकर्मक क्रिया? शिशु सो रहा है, अकर्मक क्रिया पूछ रहा है, ठीक है। तो अकर्मक क्या होता है? शिशु सो रहा है, इसमें अकर्मक हो गया, ठीक है। वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक शब्द, ठीक है। वह पहुंचा ही होगा, वाक्य में क्रिया का काल है, तो इसमें कौन सा है? आसन्न भूत है, ठीक है। पहुंचा होगा, पहुंचा ही होगा, ठीक है, मतलब अभी तुरंत पहुंचा ही होगा, तो ये आसन्न भूत है। अथवा व्याकरण की दृष्टि है, क्या है? अथवा, तो ऑप्शन डी क्या है? ये अवयव है, ठीक है। क्रिया के किस रूप में कर्ता के अनुसार लिंग परिवर्तन नहीं होता है? तो ऑप्शन डी आज्ञार्थक रूप में। मरम वचन जब सीता बोला, ठीक है, जब सीता बोला पंक्ति का प्रयोग हुआ है मरम वचन, तो इसमें कौन सा हुआ है? ऑप्शन डी, ठीक है, भाववाच्य। निम्न में से कौन सी सकर्मक क्रिया है? तो सकर्मक क्रिया किया गया है पीना। तो पीना जब हम पीते हैं तो क्या पियेंगे? कुछ ना कुछ पियेंगे, चाहे पानी पियेंगे या ठीक, तो वो क्या हो जाएगी? सकर्मक क्रिया हो जाएगी। निम्न में से कौन अविकारी होता है? अविकार, जिस अवयव क्या होता है? अविकारी, इस अवयव मतलब जो इसका तोड़ ना हो, जो न टूटे, उसको क्या कहते हैं? अवयव, मतलब जिस जो शब्द जो आपका रूढ़, मतलब जो इसका टूटना ना हो, ठीक है, तो वो अविकारी हो जाता है। वह थोड़ा बीमार है, इस वाक्य में थोड़ा, थोड़ा क्या है? तो ये थोड़ा क्या होता है? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है, ठीक है।
निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया का वाक्य है, क्या वाक्य है? तो इसमें कौन सा है? बालिका निबंध लिख रही है, ठीक है, यही एक है, क्योंकि लिखने का जो होता है, ठीक है, वो निबंध पे पढ़ रहा है, ठीक है, इसलिए इसमें सकर्मक क्रिया होगी। अधोलिखित किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो अकर्मक क्या होती है? श्याम सोता है, ठीक है, श्याम सोता है, तो ये अकर्मक क्रिया हो गई। मूल अकर्मक धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़कर बनाई गई क्रिया धातुएं कहलाती हैं, क्या कहलाती हैं? साधिक सकर्मक धातु। चूड़ी अच्छी थी, चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया है? मतलब थी कौन सी क्रिया है? तो ये आपका योजक क्रिया हो गई, ठीक है। उसके बाद है निम्नलिखित में से किस वाक्य में भविष्य काल है? तो भविष्य काल में मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, मैं एक पेड़ काट लिया, ठीक है, मैंने एक पेड़ काट लिया, तो इसमें मैं पुस्तक पढ़ने वाला था, मैं आपका आभारी हूँ, तो इसमें ऑप्शन ए सही है। तो इसमें क्या है, वाक्य भविष्य काल में कौन सा होगा? इसमें ऑप्शन ए, मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, ठीक है। निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग नहीं है? तो ऑप्शन बी में नहीं है, ठीक है, राम नहीं पढ़ता, इसमें प्रेरणार्थक नहीं है। अधोलिखित में से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? तो ऑप्शन डी राम लक्ष्मण, ये नाम है, संज्ञा है, ठीक है। मुख्य क्रिया के अर्थ को स्पष्ट करने वाली क्रिया होती है, कौन सी होती है? ऑप्शन ए सहायक क्रिया। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो अकर्मक किसमें है? इसमें पानी बरस रहा है। मैं खाना खा चुका था, इस वाक्य में कौन सा भूतकाल है? तो ये सामान्य भूतकाल है, ठीक है। वह खा रहा था, इसमें खा रहा था कौन सा काल है? तो अपूर्ण भूत, खा रहा था मतलब पूर्ण नहीं हुआ। मीरा जोर से हंसी, जोर से हंसी, तो इसमें अकर्मक क्रिया है, ठीक है। अब पढ़कर क्या होगा, इसमें पूर्वकालिक क्रिया है, ठीक है।
राम ने खाना खाया होगा में खाया होगा में कौन सी क्रिया है? तो इसमें संदिग्ध भूत है, ठीक है। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय है, तो अव्यय मतलब जो टूट ना सके, ठीक है। तो सी क्या है? ये होगा अव्यय इतना। हथियाना में कौन सी क्रिया है? तो ये अनुकरणात्मक। जिस शब्द के से किसी काम का करना या होना पाया जाता है वह संबंधित है सर्वनाम। क्रिया कौन कैसा शब्द है? विकारी। रचना की दृष्टि से धातु के कितने भेद हैं? ऑप्शन थ्री सी। शब्द निर्माण की तुलना से धातु के कितने भेद हैं? दो। यौगिक धातुओं की रचना के कितने प्रकार हैं? तीन। प्रयोग की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? पाँच। संयुक्त क्रिया के कितने भेद हैं? ग्यारह। मूल धातु का रूप कैसा होता है? स्वतंत्र होता है। अकर्मक का अर्थ है, क्या अर्थ है? कर्म रहित। लड़का सोता है वाक्य संबंधित है अकर्मक क्रिया से। निम्नलिखित में क्रिया को पहचाने, तो क्रिया कौन सा है इसमें? उठना क्रिया है, ठीक है, आपका ये क्रिया है उठना। निम्नलिखित में मूल धातु की पहचान करिए, तो मूल धातु कौन सा है? आ है मूल धातु। खेलना खिलवाना कैसी क्रिया है? ये है प्रेरणार्थक है। यौगिक क्रिया की पहचान करिए, तो बी गिर पड़ना। नाम धातु कहलाती है। ऑप्शन ए संज्ञा या विशेषण से बनने वाली क्रिया। मैं घर जाता हूँ, इस वाक्य में मुख्य क्रिया की पहचान करिए, तो मुख्य क्रिया क्या है? जाना। निम्नलिखित वाक्यों में सकर्मक क्रिया नहीं है। डी राधा रोती है, यह अकर्मक क्रिया है। राम भोजन करके सो गया, इस वाक्य में कौन सी क्रिया निहित है? तो राम भोजन करके सो गया मतलब पूर्वकालिक क्रिया है, पहले ही सो गया, ठीक है। वह जाने लगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो ये आरंभ होता, कभी जाने लगा मतलब अभी जा ही रहा है। राधा को पीट दो, इसमें कौन सी क्रिया है? तो ये अनुमति बोधक, मतलब किसी से आज्ञा कह रहा है, अनुमति दे रहा है, राधा को पीट दो, ठीक है।
मोहन नित्य मंदिर जाया करता है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो नित्य जाता है मतलब ये अभ्यास बोधक, मतलब डेली जा रहा है। जहाँ क्रिया की करने की इच्छा निहित हो वह है, तो क्या है? इच्छा बोधक, ठीक है। मुझसे खाया नहीं जाता, इस वाक्य की पहचान कीजिए, तो ऑप्शन सी भाववाचक। लड़कियां मैदान में खेलती कूदती रहती हैं, इस वाक्य में कौन सी संयुक्त क्रिया है? तो क्या है? पुनरुक्त संयुक्त क्रिया है। निम्नलिखित में से पूर्वकालिक क्रिया कौन सी है? तो पूर्वकालिक कौन सी है? श्री राम मोहन को मारकर भाग गया। लेख लिखा गया, वाक्य की पहचान करें, तो क्या है? कर्मवाच्य है, ठीक है। क्रिया के जिस रूपांतर से वाक्यगत कर्ता की प्रधानता का बोध हो वह क्या कहलाता है? वह कृतवाच्य है, ठीक है। क्रियाओं के व्यापार की निरंतरता को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? वर्तमान काल कहते हैं, ठीक है। वर्तमान काल के भेद हैं, कितने भेद हैं? तो पांच भेद हैं, ठीक है। वह आया हो, वह आया हो, वह की पहचान करें, क्या है? संभाव्य वर्तमान, ठीक है, मतलब वह आया होगा होना चाहिए, ठीक है। लड़के ने पुस्तक पढ़ी है, तो पूर्ण वर्तमान, ठीक है। इसमें कौन सा है? पूर्ण वर्तमान। भूतकाल के कितने भेद हैं? भूतकाल, तो इसके छह भेद हैं। मैंने राजू को पीटा था, इस वाक्य की पहचान करें, तो इसमें क्या है? पीटा था मतलब पूर्ण भूत, पीट चुका। लड़कियां नाचती नाचती, इस वाक्य की पहचान करें, तो ये कौन सा है? हेतुमद् भूत, ठीक है। राजेश आए तो वो राम जाए, मतलब एक आए एक जाए, तो क्या हो जाएगा ये? हेतुमद भविष्य, ठीक है। संभव है कल मैं आ, ना आऊं, ठीक है, इस वाक्य की पहचान करें, तो संभाव्य भविष्य है। बच्चे गाना गा चुके हैं, तो गाना गा चुके हैं, इस वाक्य में क्रिया की पहचान करिए, तो क्रिया क्या है? गाना, गा मतलब गा, गाया जाता जो वो होगा, ठीक है। वह हंस रही है, इस वाक्य में सहायक क्रिया की पहचान कीजिए, तो रही।
चलना फिरना दौड़ना कैसी क्रिया है? तो ये कैसी क्रिया है? सकर्मक क्रिया है, ठीक है। सकर्मक क्रिया की पहचान करें, तो पहचान करिए इसमें कौन सा है? पढ़ना होगा, ठीक है, बाकी सब अकर्मक क्रिया है। बच्चा अखबार पढ़ रहा है, यह वाक्य यह किस प्रकार का वाक्य है? तो ये पढ़ रहा है मतलब सकर्मक क्रिया है, ठीक है। अकर्मक के कितने भेद हैं? दो। पूर्ण अकर्मक के कितने भेद हैं? तो दो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you my friend watching my video, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए, ठीक है फ्रेंड्स।